झूठों ने झूठों से कहा है सच बोलो, झूठों ने झूठों से कहा है सच बोलो, सरकारी ऐलान हुआ है सच बोलो। घर के अंदर तो झूठों की एक मंडी है, घर के अंदर तो झूठों की एक मंडी है, दरवाजे पर लिखा हुआ है सच बोलो। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपके साथ Harshita Mishra और आप देख रहे हैं Times Mail. हमारी दुनिया जब से आबाद हुई है तब से ही इंसानों की तादाद में इजाफा हो रहा है, लेकिन इस आबादी को कंट्रोल करने के लिए पूरी दुनिया में फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम चलाया जा रहा है। खासकर इस आबादी के लिए पति और पत्नी को जिम्मेदार ठहराया जाता है। इश्क में हद से ज़्यादा गुजर जाने की वजह से ही दुनिया की आबादी बढ़ रही है, तो कहीं बेटे की चाहत में आबादी को बढ़ाया जा रहा है। इसके लिए सीधे तौर पर पति और पत्नी को जिम्मेदार माना जाता है। लेकिन अगर इस बढ़ती आबादी के लिए पति पत्नी से ज़्यादा एक खास सियासी पार्टी को जिम्मेदार ठहरा दिया तो इसे पागलपन और मूर्खता में शुमार किया जाएगा। आजकल बढ़ती आबादी कंट्रोल करने की मांग उन लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा हो रही है जिन्होंने खुद ही बच्चों की कतार लगा रखी है। परिवार को आउट ऑफ कंट्रोल करने वाले पॉपुलेशन कंट्रोल की बात कर रहे हैं। अभी हाल ही में हमने आपको बताया था किस तरह से भाजपा के सांसद Manoj Tiwari दो दो शादियां करने के बाद तीसरी बार पापा बनने जा रहे हैं। लेकिन पंडित Ravi Kishan शर्मा भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। पूरे देश में इस वक्त जनसंख्या के नाम पर शोर मचाने वाले शर्मा के लौंडा खुद चार चार बच्चों का बाप है, लेकिन इस बच्चों के पैदा होने में उनका कोई योगदान नहीं है, बल्कि इसके लिए कांग्रेस की पिछली सरकार जिम्मेदार है। मतलब कल तक हर मामले में नेहरू और कांग्रेस को जिम्मेदार बताने वाले लोग अब अपने बच्चों के पैदा होने में भी कांग्रेस को जिम्मेदार मान रहे हैं। सबसे शर्मनाक बात यह है कि अपनी ही संतान के पैदा होने के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराने वाला शख्स मोदी जी का सांसद है। भाजपा में सिर्फ Ravi Kishan या फिर Manoj Tiwari ही जनसंख्या पर शोर नहीं मचाते, बल्कि केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh अपनी जेब में पाकिस्तान का वीज़ा लेकर घूमते हैं। लेकिन भाजपा ही तो खुद ही 8-8 बच्चों के बाप हैं। यहाँ तो हाल ये है कि अगर Giriraj Singh ज़्यादा बच्चे पैदा करने वालों को पाकिस्तान भेजने लगेंगे तो मोदी जी की सरकार गिर जाएगी, क्योंकि बड़े-बड़े BJP के नेताओं के दो से ज़्यादा बच्चे हैं। लेकिन बेटे की चाह ने बच्चों की लाइन लगा दी है। लेकिन क्या बच्चों की इस कतार के लिए कोई सियासी पार्टी जिम्मेदार है? इस तरह से केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने कुछ हफ्ते पहले ही एक बड़ा बयान दिया था और कहा था कि भारत में हर एक मिनट में 30 बच्चे पैदा हो रहे हैं, इसलिए देश में जनसंख्या नियंत्रण बिल बहुत ज़रूरी है और जनसंख्या बिल को धर्म या संप्रदाय के बिना सभी पर लागू किया जाना चाहिए। जो इसका पालन नहीं करे उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं दिया जाए।
उनके वोटिंग राइट्स भी ले लिए जाएँ। उन्होंने चीन की वकालत करते हुए कहा कि चीन हमसे ज़्यादा समृद्ध है, क्योंकि चीन अपने देश में वन चाइल्ड पॉलिसी लाया, जिसकी वजह से एक मिनट में दस बच्चे पैदा होते हैं, जबकि भारत में तीस बच्चे पैदा होते हैं। ऐसे में हम चीन से कैसे मुकाबला करेंगे? लेकिन चीन के बारे में अधकचरा ज्ञान फैलाने वाले ऐसे ही नेताओं को मोदी जी ने अपने कैबिनेट में बैठा रखा है, जिनको चीन के बारे में ही कायदे से नहीं पता। चीन ने वन चाइल्ड पॉलिसी कब की ख़त्म कर दी, अब ज़्यादा बच्चे पैदा करने पर जोर दे रहा है। अक्सर जनसंख्या बढ़ाने की अपील पर वही लोग जोर दे रहे हैं जिन्होंने खुद ही शादी नहीं की। मतलब जिसने खुद शादी नहीं की, बच्चे पैदा नहीं किए, वो भला दूसरों को ज़्यादा बच्चे पैदा करने की नसीहत कैसे दे सकता है, वो भी धर्म के आधार पर। लेकिन सवाल है कि 2013 से पीएम मोदी प्रधानमंत्री है, केंद्र और देश के कई राज्यों में भाजपा की सरकार है, लेकिन अगर ज़्यादा बच्चे पैदा हो रहे हैं तो इसके लिए किसे जिम्मेदार माना जाए? आखिर मोदी जी ने क्यों नहीं बनाया जनसंख्या नियंत्रण कानून, जबकि उन्हीं के नेता धर्म के आधार पर हिंदुओं को अपनी जनसंख्या बढ़ाने की अपील करते रहते हैं। मुकाबला करना चाहिए चीन से, मुकाबला करना चाहिए पाकिस्तान से, मुकाबला करना चाहिए दुनिया के बड़े-बड़े अमीर और ताकतवर देशों से, लेकिन भाजपा के नेता ज़्यादा बच्चे पैदा करके आपस में मुकाबला करना चाहते हैं। आखिर क्यों दो से ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं भाजपाई? आखिर क्यों भाजपाई बन चुके हैं आठ-आठ बच्चों के बाप? आखिर क्यों मोदी सरकार नहीं बना रही है जनसंख्या नियंत्रण कानून? बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ, लेकिन आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन बटन भी प्रेस कर दें ताकि बिना देरी हमारी हर खबर आपको मिलती रहे। लौटते हैं आप खबर की तरफ। भोजपुरी फिल्मों के स्टार और गोरखपुर से BJP के सांसद Ravi Kishan ने इंडिया टुडे आज तक मंच पर अपने एक बयान से खुद का ही मजाक बना लिया है। उन्होंने कहा कि वो संसद में प्राइवेट मेंबर बिल लाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि मेरे चार बच्चे हैं, मैं पिता के रूप में जानता हूं कि उनकी परवरिश के लिए कितना संघर्ष करना पड़ा। मेरी पत्नी लंबी और पतली थी और पहली और दूसरी डिलीवरी के बाद मैंने उसकी सेहत बिगड़ते देखी। मैं उस समय संघर्ष कर रहा था और हमेशा शूटिंग में व्यस्त रहता था। बच्चे पैदा होते गए, मतलब एक्टर के बाद सांसद बनने वाले Ravi Kishan को पता नहीं चला कि एक के बाद एक उनके चार बच्चे पैदा हो गए। Ravi Kishan ने आगे कहा कि उस वक्त कोई स्पष्टता नहीं थी, मगर अब मैं अपनी पत्नी को देखता हूं तो मुझे बुरा लगता है कि मेरे चार बच्चे हैं। ये कोई गलती नहीं है। अगर कांग्रेस सरकार उस समय विधेयक लाती और कोई कानून होता तो मेरे चार बच्चे नहीं होते। जनसंख्या नियंत्रण को लेकर कांग्रेस सरकार में जागरूकता नहीं पैदा की गई थी, इसलिए BJP सरकार को जनसंख्या नियंत्रण बिल लेकर आना पड़ रहा है। यानी BJP ने जिस नचनिया को भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री से उठाकर गोरखपुर का सांसद बनाया है, उसे ही मालूम नहीं है कि पिछली सरकारों ने जनसंख्या नियंत्रण के लिए क्या-क्या जागरूकता अभियान चलाए।
Ravi Kishan चार बच्चों के बाप हो गए, लेकिन पता नहीं कौन से स्पष्टता की बात कर रहे हैं। अगर चार बच्चों के अब्बा को जनसंख्या के प्रति जागरूक नहीं हुए तो सोचिए एक आम आदमी का क्या होगा। इसी तरह से भोजपुरी फिल्मों के स्टार और BJP सांसद Dinesh Lal Yadav के तीन बच्चे हैं। Manoj Tiwari तीसरी बार अब्बा बनने वाले हैं, लेकिन मोदी जी के मंत्रियों में ऐसे नेता भी मौजूद हैं जिनके दो से ज़्यादा बच्चे हैं। 28 केंद्रीय कैबिनेट मंत्रियों में से आठ के दो से अधिक बच्चे हैं। लेकिन भाजपा के नेताओं की अगर बात की जाए तो वहां तो बच्चे पैदा करने की कंपटीशन चल रही है। बेटे की चाहत में कोई अजमेर शरीफ की दरगाह पर मत्था टेकने पहुंच जाता है तो किसी ने बच्चे पैदा करना तब तक बंद नहीं किया जब तक उनके घर में बेटे की किलकारी नहीं गूंजी। यानी बेटे की चाहत में जनसंख्या बढ़ती गई और उन्हीं की पार्टी के बड़े-बड़े नेता जनसंख्या के नाम पर दुबले हुए जा रहे हैं। साल 2019 में BJP के सांसदों का डेटा से पता चलता है कि यहाँ BJP के सांसद जमकर चौका छक्का मार रहे हैं। BJP के छियानवे सांसद ऐसे हैं जो दो बच्चों के मानदंड को पूरा नहीं करते। BJP के 21 सांसदों के चार और अन्य 12 सांसदों के पांच बच्चे हैं और BJP की सहयोगी पार्टी अपना दल के सदस्य पकौड़ी लाल के सात बच्चे हैं। अब देश की सबसे बड़ी आबादी वाले राज्य उत्तर प्रदेश की बात करें तो 2017 के चुनाव के बाद BJP के नेताओं और उनके बच्चों का जो आंकड़ा सामने आया उसने सबको हैरान कर दिया। BJP के 304 विधायकों में एक सौ बावन विधायक के दो से ज़्यादा बच्चे हैं। कुछ विधायकों के परिवार का आंकड़ा इतना बड़ा है जितने की आप कल्पना भी नहीं कर सकते। हर विधायक दूसरे विधायक से कंपटीशन करता नजर आ रहा है। किसी ने दो बच्चे पैदा किए तो किसी ने पांच। मानो हर विधायक कह रहा हो कि उसने पांच बच्चों को पैदा किया, हम करेंगे छह। इनमें एक विधायक के तो आठ बच्चे हैं। लिस्ट में किसी और विधायक को इतने ज़्यादा बच्चे नहीं हैं। एक विधायक को सात बच्चे हैं। BJP के आठ विधायक ऐसे हैं जिनके छः छः बच्चे हैं। वहीं एनडीटीवी की रिपोर्ट के मुताबिक यूपी में परिवार में दो बच्चों के कानून की पैरवी करने वाले BJP के 304 विधायकों में से एक सौ बावन के तीन से लेकर आठ बच्चे तक हैं। आठ बच्चों के पिता BJP के सहयोगी अपना दल के विधायक हरेराम ने विश्व जनसंख्या दिवस पर ट्वीट कर लोगों को कम बच्चे पैदा करने की नसीहत भी दी है। छह बच्चों के पिता विधायक रत्नाकर मिश्रा कहते हैं कि पांच बीवी पच्चीस बच्चे अब नहीं चलेगा। BJP की एक विधायक ऐसे भी हैं जिन्होंने छह बेटियों को जन्म दिया, फिर आखिर में अजमेर शरीफ में मन्नत मांगने के बाद बेटा हुआ। यूपी लॉ कमीशन ने दो बच्चों के कानून का ड्राफ्ट बनाया। उसमें दो से ज़्यादा बच्चे वालों को सरकारी सुविधाएं न देने और पंचायत चुनाव लड़ने पर रोक की बात की है। लेकिन सवाल है, कौन कितने बच्चे पैदा करेगा ये तय करने का अधिकार किसी सरकार को है या किसी परिवार को। कोई अपने घर में एक बच्चा पैदा करेगा, दो पैदा करेगा, तीन पैदा करेगा या दर्जन, या फिर वो बच्चे ही नहीं चाहता।
ये तय करने का हक उस मियाँ बीवी का है जिनमें खुद को ही बच्चे पैदा करने की ताकत नहीं, वो आखिर कैसे जनसंख्या पर भाषण देने लगते हैं। जो खुद आठ आठ बच्चों के बाप हैं, ऐसे नेता पता नहीं कौन से मुंह से जनसंख्या कंट्रोल करने की बात करते हैं। खासकर उन लोगों को जनसंख्या पर बोलने का कोई हक नहीं है जिन्होंने खुद ही बच्चों की कतार लगा रखी है। पता नहीं कैसे BJP जनसंख्या नियंत्रण पर कानून बनाएगी। हमें उस दिन का इंतज़ार करना होगा। जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने के बाद पता नहीं कितने भाजपा इस कानून की भेंट चढ़ते हैं। और चलते चलते आखिर में अकबर इलाहाबादी ने भी क्या खूब फरमाया है, अकबर दबे नहीं किसी सुल्तान की फौज से, अकबर दबे नहीं किसी सुल्तान की फौज से, लेकिन शहीद हो गए बीवी की नौज से। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे वीडियो लिंक को Facebook-, Twitter, व्हाट्सएप पर अपने रिश्तेदार यार दोस्तों को भी शेयर करें और बेबाक, निष्पक्ष, स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन की घंटी वाले बटन ज़रूर से दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन फ़ौरन ही मिल जाए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। Harshita Mishra को दीजिए इजाज़त। जय हिंद।
तो देख लिया आपने हमारे इस वीडियो को। हमें उम्मीद है कि आपने हमारे वीडियो को लाइक किया होगा और दूसरों को भी शेयर किया होगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।